तो इंडियन ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर एक ऐसा ब्रांड है, जब से वो Indian market में आया है सिर्फ एसयूवी गाड़ियां ही बना रहा है और लोगों को एसयूवी ही दे रहा है। और करे भी क्यों ना, क्योंकि लोग आप लोग सबसे ज़्यादा पसंद भी एसयूवीज को ही करते हैं। बट ऐसा नहीं है कि बाकी गाड़ियों को लोग भूल चुके हैं, क्योंकि hatchback, सेडान, ये सब एवरग्रीन सेगमेंट्स हैं, इसमें कोई कमी नहीं आने वाली है। उसी तरीके से कहा जा रहा है कि MG जो है अब hatchback के साथ आने वाला है। अब ये कौन सी hatchback है, क्या इसकी अपडेट है, ये गाड़ी कब आने जा रही है, कितने सीसी के साथ आती है, क्या फीचर इसके अंदर मिलते हैं, किस तरीके से दिखाई पड़ती है और आखिर ये गाड़ी आने भी वाली है या फिर नहीं आने वाली है और कब आने वाली है, सारी डिटेल्स जानेंगे आज के इस वीडियो में मेरे साथ। मेरा नाम है फराज और आइए आज हम लोग बात कर लेते हैं अपकमिंग MG की hatchback के बारे में। तो अगर मैं सबसे पहले बात करता हूं कि ये गाड़ी कौन सी है जिसके ऊपर लोग बात कर रहे हैं कि ये गाड़ी Indian market में आने वाली है। अब ये गाड़ी है MG की हाइब्रिड hatchback जिसका नाम है MG3। अब ये MG3 जो है ये एक ऐसी hatchback है जो कि स्पोर्टी डिज़ाइन वाली, मॉडर्न लुक्स वाली एक hatchback है, जो कि नॉर्मल hatchback से जो India में आती है उससे काफ़ी अलग है। अब अगर मैं लुक्स एंड डिज़ाइन के बारे में बात करूँ या इसकी फिर इसकी अपील के बारे में बात करूँ कि आखिर गाड़ी किस तरीके से दिखाई पड़ती है, तो देखिए ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश है, क्योंकि इस गाड़ी के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि MG7 एक सिडान आती है, उस तरीके से इसका फ्रंट हेड मिलता है, इसका फ्रंट डिज़ाइन जो है सामने से इसी तरीके से स्लोपी मिलता है। इसके अंदर बड़ी सी फ्रंट ग्रिल्स दी जाती हैं, स्टाइलिश एलॉय व्हील्स दिए जाते हैं और गाड़ी के अंदर एलईडी लाइटिंग है और टेल लाइट्स भी एलईडी हैं। और ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा करेक्टर लाइंस के साथ आती है, काफ़ी स्लोपी सी है और शार्पनेस भी गाड़ी के अंदर नज़र आती है। कॉम्पैक्ट सा डायमेंशन है, बट ये गाड़ी डिफरेंट लुक्स में है। अगर आप लोग नॉर्मल सिडान्स बलेनो i20 से कंपेयर करते हैं तो ये गाड़ी जब Indian market में आएगी तो ये गाड़ी बिल्कुल अलग रहने वाली है उनके लुक्स के मुकाबले, तो ज़्यादा अपीलिंग भी रहेगी और ज़्यादा विजिबिलिटी भी गाड़ी को मिलेगी, क्योंकि ये बिल्कुल एक नई hatchback होगी। अब अगर इंटीरियर की बात करता हूँ तो गाड़ी के अंदर आप लोग को फाइव सीटर कैपेसिटी मिलती है, क्योंकि ये एक hatchback कार है, बट इसके अंदर हाई क्वालिटी मटीरियल्स दिए गए हैं, जिस तरीके से आप लोग MG की हेक्टर और बाकी गाड़ियों के अंदर देखते हैं। इसके अंदर टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, एप्पल कारप्ले कनेक्टिविटी मिल जाती है, एंड्रॉयड ऑटो की भी कनेक्टिविटी मिल जाती है और साथ ही साथ इस गाड़ी के अंदर आप लोग को नए 10.25 इंच का मल्टीमीडिया स्क्रीन मिलता है, जिसके साथ आप लोग को आई स्मार्ट की इंफोटेनमेंट सिस्टम भी मिल जाता है। काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर के साथ ये गाड़ी आती है, बट सेफ्टी रेटिंग India में आने के बाद क्या होगी वो तो आप लोग को बाद ही में पता चलेगा। फिलहाल ये गाड़ी जो है यूरोपियन मार्केट में बेची जाती है, बट बहुत जल्द Indian market में भी आने वाली है, जिस पर अभी हम लोग बात करेंगे। अब अगर मैं बात करता हूं कि गाड़ी के अंदर इंजन कौन सा दिया गया है, देखिए MG3 hybrid hatchback है और उसके अंदर हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मिलती है। बट पहले बात करेंगे कि कौन सा इंजन इसके अंदर दिया गया है। देखिए इसके अंदर 1.5 लीटर वाला फोर सिलेंडर इंजन दिया गया है और इस गाड़ी में आप लोग को जो पेट्रोल वाला इंजन है उसके साथ सेटअप आप लोग को 100 bhp का मिलेगा और 128 एनएम का टॉर्क मिलेगा। और वहीं जब ये गाड़ी इलेक्ट्रिक के साथ आ जाएगी, यानी इसके अंदर जो हाइब्रिड चलेगा, तब ये गाड़ी जो है एक सौ चौंतीस पॉइंट चौदह बी जनरेट करेगी और ढाई सौ एनएम का टॉर्क जनरेट करेगी। तो कंबाइंड पावर की अगर हम लोग बात करते हैं तो 194 bhp ये गाड़ी जनरेट करती है। एक्सेलरेशन की बात करी जाए, क्योंकि जब मोटर और इंजन की पावर लगती है तो आप लोग 0 टू 100 किलोमीटर्स की स्पीड जो है वो सिर्फ 8 सेकंड में अचीव कर सकते हैं और इस गाड़ी की टॉप स्पीड 170 किलोमीटर्स है इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर। अब ये इंडिया में आती है तो क्या सारी चीज़ें इसके अंदर मिलती है, कितनी टॉप स्पीड रखी जाती है, वो तो वक्त आने के बाद ही पता चलेगा। बट अगर बात करें गाड़ी के अंदर तीन तरह के ड्राइविंग मोड्स भी मिल जाते हैं जो कि इको, स्टैंडर्ड और स्पोर्ट्स वाले हैं। अब इंडिया में जब भी कोई गाड़ी आती है तो उसको सेफ्टी और features दोनों लोग बहुत प्रेफर करते हैं कि जिस गाड़ी के अंदर ज़्यादा features मिलते हैं तो वो लोग उसकी तरफ जाते हैं, या फिर कुछ लोग सेफ्टी को भी प्रेफर करते हैं कि जिसमें ज़्यादा सेफ्टी features मिलते हैं हम उस गाड़ी को प्रेफर करें। तो अगर बात करें कि MG3 के अंदर किस तरीके के फीचर मिलते हैं तो देखिए गाड़ी के अंदर फीचर की कोई कमी नहीं है। जिस तरीके से MG की गाड़ियों में कोई कमी नहीं होती है, बिल्कुल उसी तरीके से इस गाड़ी के अंदर भी आप लोग को 7 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, 10.25 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, MG आई स्मार्ट टेक्नोलॉजी मिलती है, 6 स्पीकर साउंड सिस्टम मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले मिलता है, एडास भी इस hatchback के अंदर मिलता है जो कि एडवांस ड्राइवर असिस्ट सिस्टम है, जो कि एस्टर जैसी गाड़ियों में, ग्लॉस्टर जैसी गाड़ियों में MG देता है। वहीं अगर बात करें 360 डिग्री का पार्किंग कैमरा भी आप लोग को इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगा। हीटेड फ्रंट सीट्स हैं और स्टीयरिंग व्हील इंटरनेशनल मार्केट्स में आती है, बट इंडिया में मेरे ख्याल से हीटेड सीट्स नहीं आएंगी, वरना ये गाड़ी का प्राइस बहुत ज़्यादा हो जाएगा। बाकी adaptive cruise control, traffic jam assist, lane departure warning, ये सारे एडास के features गाड़ी के अंदर आप लोग को देखने को मिलेंगे। बाकी स्क्रीन साइज मैंने आप लोग को बता दी है कि 10.25 इंच आप लोग को इंफोटेनमेंट मिलता है और 7 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो कि ड्राइवर का डिजिटल डिस्प्ले होता है। बाकी सारा सेटअप जो है लाइटिंग का वो आप लोग को गाड़ी के अंदर एलईडी ही मिल जाता है। तो सेफ्टी फीचर भी गाड़ी में मिल रहे हैं और आप लोग को जो है नॉर्मल मॉडर्न features जो होते हैं वो भी गाड़ी के अंदर इक्विप्ड किए जा रहे हैं। अब अगर बात करते हैं कि MG की जो 3 hatchback होने वाली है ये Indian market में कब तक आने वाली है, जो कि बहुत बड़ा सवाल है और काफ़ी रूमर्स भी क्रिएट हो रहे हैं कि ये गाड़ी अगले महीने आ रही है या फिर 2 महीने के अंदर ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी। ऐसा नहीं है, क्योंकि ये गाड़ी इस साल अभी फाइनल कंफर्मेशन नहीं आई है कि ये गाड़ी किस महीने में आने वाली है। बट अगर बात करी जाए गाड़ी कब आने वाली है तो इस साल के एंड तक MG का प्लान है कि ये गाड़ी Indian market में लॉन्च करी जाए। बट अगर ये डिले होती है तो ये नेक्स्ट ईयर तक भी जा सकती है, क्योंकि अभी फाइनल कंफर्मेशन ब्रांड की तरफ से नहीं आई है कि ये Indian market में ऑफिशियली इस साल आने वाली है। बाकी रूमर्स काफ़ी सारे चल रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं अगले महीने आने वाली है। देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये गाड़ी इतनी जल्दी नहीं आने वाली है, क्योंकि अभी MG पर ही फोकस कर रहा है, बट hatchback पर भी बहुत जल्दी वो लोग फोकस करेंगे, क्योंकि जब भी जब भी ऑटो एक्सपो Indian market में हुआ है उन्होंने काफ़ी सारे hatchback मॉडल्स को, सिडान मॉडल्स को भी Indian market में दिखाया है। इससे मतलब ये है कि MG का प्लान है Indian market में काफ़ी सारे मॉडल्स को लेकर आने का, काफ़ी सारे लाइनअप को इंक्रीज करने का, तो वो बहुत जल्द होगा। बट इस साल अभी कंफर्मेशन नहीं है कि यह मॉडल किस महीने आने वाला है। बाकी ईयर एंड तक आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट आप लोग अगर कोई और गाड़ी देख रहे हैं, क्योंकि देखिए इस गाड़ी का जो प्राइस होगा वो काफ़ी ज़्यादा होने वाला है, वो नॉर्मल गाड़ियों के आसपास नहीं होगा, तकरीबन दस से ऊपर ही होने वाला है। इस गाड़ी का जो एक्स शोरूम प्राइस होगा वो दस से, अभी अगर करंट मॉडल की बात करी जाए, देखिए इंटरनेशनल मार्केट में तो जो मॉडल आता है यूरोपियन मार्केट में और यूके की मार्केट में जो इंट्रोड्यूस किया गया है वो तकरीबन अगर वहाँ के हिसाब से प्राइस लगाया जाए तो तकरीबन 20 लाख रुपए का पड़ेगा, और 20 लाख रुपए की hatchback कोई India में खरीदेगा नहीं। तो इससे इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें चेंज करी जाएंगी जो Indian market के हिसाब से होंगी, फिर इस गाड़ी को Indian market में लॉन्च किया जाएगा। और इस गाड़ी का जो एक्सपेक्टेड लॉन्च है वो इस साल के एंड तक या फिर जनवरी 2025 तक हो सकता है। तो फाइनली मैंने आप लोग को बता दिया है कि MG की जो नई hatchback है ये Indian market में आने वाली है या नहीं आने वाली है, और क्या डिटेल्स की सामने अभी तक आ चुकी थी वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। उम्मीद है आपको एक क्विक रिस्पॉन्स वाली वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करिए। इसी तरह की और गाड़ियों के बारे में जानना चाहते हैं, लोगों ने रूमर्स फैला रखे हैं, मार्केट में बातें चल रही हैं कि गाड़ी आने वाली है, अगर जानना चाहते हैं कि इसकी असलियत क्या है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए उस गाड़ी का नाम, मैं आप लोगों को बता दूंगा कि गाड़ी आने वाली है या फिर खाली रूमर्स है। जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में और डिटेल्स किसी और गाड़ी के बारे में। आज चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ड्राइव सेफ, राइड हार्ड।